ओम श्यान्ति छे मार्च बाबा कह रहे हैं मैं तुहें ज्यान रत्नों की थाली भर भर्खे देता हूँ तुम फिकर से फारिग हो जाओ पावन बन जाओ उच्च बन जाओ जिसको ज्यान रत्नों की थालिया भर भर के मिल रही हो जो इन ज्यान रत्नों को जीवन में धारन करते हैं भविस में भी उनके पास रतन भर पूर होते हैं वे बहुत सा उकार होते हैं बाबा याद दिला रहे हैं जिनोंने सोमनात का मंदिर बनाया मंदिर में इतना धन लगाया वे स्वयम कितने धनवान होंगे मैं तुम सब को धनवान बनाता हूँ स्वरक का मालिक बनाता हूँ जहां तुमारी आयू लंबी होती है जहां तुम भरपूर होते हो महां तुम बेही अभिमानी होने का अभ्यास नहीं करेंगे यवध्यास तुमें यहां करना है तो आत्मा के साथ उगूर ने चुरल रूप से जीवन में रहते है तो बाबा ने हमें बहुत ज्याद़, बहुत स्रेश्ट, बहुत सरल रूप से संपूर गान दे दिया क्या हमें value है कि ये ज्ञान रतन हैं जो हमारे जीवन को रतनों के समान बनाते हैं हमें ये रतन दुसरों को बातना भी है इनसे ही स्वयम का और सब का कल्यान भी करना है तो इन रतनों से अपनी जोली भरते चले जोली बुद्धी रूपी जोली इस ड्राना का सुंदर ज्ञान बाबा ने दिया वेराइटी धर्मों का वेराइटी आत्माओं का कल्प रक्स है आत्मा ये अलग-अलग हैं एक मनुस के फीचर्स न मिले दूसरे से इसके पीछे रहस ये है कि शरीर आत्मा के वाइब्रेसंस उसके संसकारों के अनुसार बनत हैं तो क्योंकि सभी आत्मा ये अलग-अलग हैं इसलिए उनके फीचर्स चेहरे उनके नाकान, आख, मुख सब अलग-अलग हो जाते हैं तो बहुत समान भी हों तो भी थोड़ा अंतर अवस रह जाता है तो कितना ये सुंदर खेल है इसमें सभी धर्म भी आने हैं कोई कहे ये धर्म बहुत बुरा है ये क्यों आ गया ये वेराइटी धर्म इस कल्प रक्ष की सुंदरता हैं तो हमें इस ज्ञान का बहुत अच्छा चिंतन करते रहने चाहिए बाबा एक बात कह रहे हैं कि लोग शानती मांगते रहते हैं भगवान से भी शानती मांगते हैं और व करने की तो इच्छा होती है, तो बाबा याद दिला रहे है, सत्युक्तृता में, इस रस्टी में संपरून श्यांती थी, अब तुम स्वधर्म में इस्थित हो जाओ, तो चित श्यांत हो जाएगा, चारो ओर श्यांती फैल जाएगी, तो हम सभी अपने स्वधर्म में इस्थित होने का पूर्ण अभ्यास भी करेंगे, अपने को सभी चिंताओं से भी मुक्त करेंगे, क्योंकि अथाओ धनसंपदा हमारे पास रहेगी, बाबा कह रहे हैं, तुम्हें याद की यात्रा को भूलना नहीं है, देखे भक्ति में भी स्वच्छता का बड़ा महत्व है, गंगा में जाते हैं स्वच्छों ने, मंदिरों में भी स्वच्छता रखते हैं, घरों में भी स्वच्छता रखते हैं, और तुम तो स्वच्छ बन जाते हो योग बल से, योग की अगनी से तुम्हारे पापनस्ठ हो जाते हैं, तुम् रहे हैं इस सुप्रीम सर्जन की ये बहुत सस्ती दवाई, ये संजीवनी बूटी खा लो अभी, योग-योक्त हो जाओ, तो तुम सदा के लिए निरोग बन जाएंगे, इतना सस्ता सोडा है, इस योग बल से आत्मा को पंख लग जाते हैं, आत्मा स्वच्छ हो जाती है, के बंख देता हूं, इससे तुम अपने घर उठ जाएंगे, पूरे स्वच्छ हो जाएंगे, तो हम अपने मन को स्वच्छ करते चलें, विचारों को स्वच्छ करते चलें, तो सचमुच हम पावन बन जाएंगे, हम सब ब्रह्मा वत्स ब्रहमनात्माएं हैं, हमारी नेचर बहुत स्रेष्ट है, इस नेचर को हम नेचुरल बनाए, कोई भी नेचर बार बार जब काम में आती है, बार बार यूज होती है, तो नेचुरल हो जाती है, तो हमारी नेचर माया भी नहीं है, माया भी नेचर आप जानते हैं किसी की और वियाकरसित होना, देहों से प्यार होना, दुख देना, दुसरों का धन चीनना, दुसरों से लेकर उन्हें न देना, धोका देना, ये माया भी नेचर है, ये हमारी न हो, हम राम्मन हैं, हम स्रेष्ट आत्माएं हैं, सदा ये याद रखें तो हमारी नेचर बहुत स्रेष्ट बन जाएगी क्योंकि इसमर्ती से ही स्वरूब बनता है मैं मानात्मा हूँ, मैं विश्व कल्यानकारी हूँ, इस देव देवी हूँ, दाता हूँ यही समर्ती में रहेगा, तो हमारी नेचर स्रेष्ठ होती जाएगी, और लास्ट बात बहुत सुन्दर है, पवितरता और श्यांती के वाइब्रेशन्स फैलाने वाले ही लाइठाउस हैं, तो हम सभी मैं परम पवितरात्मा हूँ, मैं श्यांत स्वरूपात्मा हूँ, पीस् हूँ, इस स्मर्ती में रहकर योग लगाएं, तो चारो और पवितरता और श्यांती के वाइब्रेशन्स फैलने लगेंगे, आज सारा दिन, हम इस खुसी और नसे में रहेंगे, कि भगवान सामने खड़ा हूँकर, हम ज्यान रतनों की थालियां भरवर के दे रहे हैं, मैं परंपवितर आत्मा हूँ, श्यांती का भंडार हूँ, बावा की केरने मुझे आ रही हैं, और मुझसे चार और फैल रही हैं, हर गंटे में एक मिनट ये सुन्दर अभ्यास करते रहेंगे, ओम श्यांती. क्छिर्स वालिया ये बागार के क्चिर्स वालियांती.